It's your doubt if sine inverse x plus iota y equals to log a plus iota b then prove that x square over sine square u minus y square over cos square u equals to one. So इसके लिए आपको सबसे पहले पता होना चाहिए कि लॉग फंक्शन की क्या आइडेंटिटीज़ होती हैं। जैसे देखो, अगर मैं बात करूँ z और ओमेगा आपके पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर्स, ठीक है, <clears throat> दोनों आपके पास कैसे हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं। इन दोनों के बीच एक रिलेशन आपको ये गिवन आउट है कि z आपके पास किसके इक्वल होता है, ई ओमेगा के इक्वल होता है। I am taking here log both side, then you get log z equals to omega. आपके पास log z की क्या आइडेंटिटी आती है, ओमेगा आती है। मतलब z function के लिए लॉगरिथमिक ऑफ z क्या बेस होगा, यहाँ पर e होगा, वो किसके इक्वल होगा, ओमेगा के इक्वल होगा। अब हम बात करते हैं log z की, तो log जो फंक्शन होता है वो आपके पास मल्टी वैल्यूड होता है। मल्टी वैल्यूड और सिंगल वैल्यूड फंक्शन में ये डिफरेंस होता है कि आप कोई भी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो और वो किसी वैल्यू के लिए आपको इनफाइनाइट वैल्यूज प्रोवाइड करे तो वो आपके पास मल्टी वैल्यूड होता है। और किसी फंक्शन के लिए आप कोई वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हो लेकिन वो आपको एक ही फिक्स वैल्यू देता है तो वो आपके पास कैसा हो गया, सिंगल वैल्यूड फंक्शन हो गया। अब अगर हम बात करें लॉगरिथमिक फंक्शन की, तो ये आपके पास मैनी वैल्यू मतलब मल्टी वैल्यूड फंक्शन होता है कि इसके पास मैनी वैल्यूज एग्जिस्ट करती हैं। तो अगर ये मल्टी वैल्यूड फंक्शन है then its general form is written as, ठीक है। बट आप यहाँ देखो, देखो कोई भी फंक्शन की अगर जनरल वैल्यूज होती है ऑब्वियस है आप उसको एक ऑर्डर में रिप्रेजेंट करते हो। सो, अगर मैं बात करूँ किसकी, जनरल वैल्यूज की, तो उस केस में उस फंक्शन की वैल्यू आपके पास होती है log e z equals to omega आपके पास क्या है, ठीक है। अब आप ये देखो कि मेरे पास जो मैंने यहाँ फंक्शन की वैल्यू ली है omega plus two n pi, ये आपके पास इसकी जनरल वैल्यूज होती है। बट मैं अगर इस फंक्शन की बात करूँ तो ये आपके पास प्रिंसिपल वैल्यू है किसकी, log z की।
ठीक है, एक सिंपल सी चीज़ आप ये देखो कि जो आपके पास ये लोग जेड होता है ना, ये फॉर्म करता है, इसकी कोई ना कोई वैल्यू आपके पास होगी, ठीक है। बट आप अगर किसी फंक्शन की वैल्यू को, मतलब मैंने कहा ना कि लोग आपके पास कैसा होता है, मल्टी वैल्यूड फंक्शन होता है, सो, उसकी जो भी वैल्यू थी ना, मैंने उसके अंदर क्या करा, उसकी जनरल वैल्यू को ऐड कर दिया, then you get its a principal value. ठीक है, अब अगर मैं आपसे कहूँ कि आप इसकी जनरल, आप सिंपली फाइंड आउट कर सकते हो कि वो आपके पास क्या होगी, omega plus two n pi आप फाइंड आउट कर दोगे। बट प्रिंसिपल वैल्यू की अगर मैं बात करूँ तो वो आपके पास क्या होता है, log z equals to log z plus two n pi. Argument हम निकालते हैं, ये कॉम्प्लेक्स में आप पढ़ोगे, डिपेंड करता है कि आप किसी भी, जैसे ये चार क्वाड्रेंट्स आपके पास होते हैं, यहाँ थीटा आपके पास ज़ीरो होता है, थीटा की वैल्यू यहाँ आपके पास पाई बाय टू फॉर्म करती है, यहाँ थीटा की वैल्यू आपके पास माइनस पाई बाय टू होता है, यहाँ थीटा आपके पास पाई होता है। अब क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि आप आर्ग्यूमेंट क्या निकालते हो, ठीक है। वो आर्ग्यूमेंट आप किसी भी, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है तो आपने यहाँ क्या लेंथ निकाली है उसकी, जो भी वैल्यू वहाँ लाई करती है। यहाँ अगर देखा जाए एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होते हैं आपके पास, इस केस में आप वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हो, आर्ग्यूमेंट हमेशा टेंजेंट में रिप्रेजेंट होता है। तो वो सारी बेसिक जो आपके पास होगा ना, वो डीपली आप सारा कॉम्प्लेक्स में पढ़ोगे। बट यहाँ मेरा इसका बताने का ये है कि क्वेश्चन में आपके पास लॉग की वैल्यू को पूछा है उसने, तो मैंने आपको एक जनरल वैल्यू यहाँ आपको फाइंड आउट करना बताया कि जेड और ओमेगा आपके पास दो कॉम्प्लेक्स नंबर है और इस रिलेशन के साथ वो आपको गिवन है, then log z आपके पास क्या फॉर्म करेगा, ओमेगा। लॉग जेड अगर मुझे इसकी जनरल वैल्यू को फाइंड आउट करना है, then log z आपके पास क्या हो जाएगा, omega plus two n pi, and its a principal value is log z equals to omega क्या है, log z plus two n pi iota. इसी केस में आपको सॉल्यूशंस को फाइंड आउट करने होते हैं, ये इसकी प्रिंसिपल वैल्यू होती है। अब आप प्रिंसिपल वैल्यू से अपनी बुक, अपने क्वेश्चन के सॉल्यूशन को देखो, sine inverse x plus iota y. So first of all आपको किसकी वैल्यू पता होनी चाहिए, लॉग की। तो मैंने यहाँ क्या किया, ए को सब्सिट्यूट किया आर कॉस थीटा, बी को मैंने सब्सिट्यूट किया r sine theta. Squaring and adding करोगे तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी, a square plus b square, r square यहाँ से कॉमन आएगा, cos square plus sine square क्या हो जाएगा one, then you get value of r is a square plus b square. ठीक है, सेकंड केस मैंने क्या किया, दोनों को डिवाइड किया, b by a equal to r sine theta r cos theta, then you get b by a equals to tangent theta, theta equals to tangent inverse b by एक आपने आर फाइंड आउट किया और एक आपने क्या फाइंड आउट किया, थीटा। दो वैल्यूज आपके पास यहाँ एग्जिस्ट कर गई। अब आप एक चीज़ यहाँ ये देखो, ठीक है, अब आप एक चीज़ यहाँ देखो कि मेरे पास होती क्या है value, log z plus two n pi iota. आप सब्सिट्यूट कीजिए, यहाँ वैल्यू मुझे किसके कॉरेस्पॉन्ड फाइंड आउट करनी है, a plus iota b, then log plus two n pi iota. आप वैल्यू को डालिए, a plus iota b, a r cos theta, r sine theta. Euler's theorem के अकॉर्डिंग आपके पास वैल्यू क्या होती है, ई आयोटा थीटा। ठीक है, लॉग एम इंटू एन क्या फॉर्म करता है, log m plus n, two n pi iota plus log r and log e identity iota theta. अब आप वैल्यू डालिए, two n pi iota log r की वैल्यू क्या है आपके पास, a square plus b square and theta is okay. अब आप देखो यहाँ मेरे पास वन बाय टू है, square plus a square, power one by two है ना, मैं इसको आगे लेकर आई और ये इमेजनरी पार्ट है दोनों, मैंने दोनों टर्म में से क्या कॉमन ले लिया, iota. One by two log a square plus b square, iota common लोगे then two n pi plus tangent inverse b by a. ये आपके पास वैल्यू है। अब इसकी प्रिंसिपल वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मैंने यहाँ क्या किया, एन को सब्सिट्यूट किया zero, then you get one by two log a square plus b square. आप ज़ीरो सब्सिट्यूट करोगे तो वैल्यू क्या हो जाएगी, zero tangent inverse b by a. अब आप सॉल्यूशन फाइंड आउट कीजिए। देखो आप यहाँ देख रहे हो तो ये मेरे पास रियल है और ये क्या है, इमेजनरी पार्ट, आयोटा का कोफिशिएंट है। ये टर्म आपके पास रियल है, तो दो फंक्शंस की वैल्यू आपके पास आई है, एक है you real part और एक आपके पास imaginary part u plus iota v. U की वैल्यू आपके पास क्या है, one by two log a square plus b square और वी की value tangent inverse b by a. ठीक है, अब आपको जो वैल्यू फाइंड आउट करनी है वो क्या है आपके पास? Sine inverse x plus iota y आपके पास क्या होना चाहिए? Log a plus iota b आपके पास आपको वैल्यू ये फाइंड आउट करनी है। तो देखो मैंने क्या किया है यहाँ पर, sine log a plus iota b किसके इक्वल होगा? ये देखो इनवर्स था ना, मैं इसको दे ले गई तो sine log a plus iota b किसके इक्वल है? एक्स प्लस आयोटा वाई की। बट मेरे पास जो यहाँ वैल्यू है वो क्या है? You plus iota we. तो मैं इसकी कॉरस्पॉन्ड फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्यूशन को फाइंड आउट कर रही हूँ। Sine log a plus iota b है और log a plus iota b की वैल्यू आपने ये फाइंड आउट की है। आप सब्सिट्यूट कीजिए वैल्यू को, sine u plus iota v, sine a plus b, sine a cos b plus cos a and sine b. Sine u ये क्या हो जाएगा? कोस हाइपरबोलिक we, यहाँ से आयोटा कॉमन आ जाएगा, cos u and sine hyperbolic v. Okay, अब दो पार्ट आपके पास यहाँ आ गए। आप यहाँ देखो तो आपके पास ये रियल पार्ट है और ये आपके पास क्या है? इमेजनरी पार्ट है। बट इसकी वैल्यू क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है आपके पास? Sine log a plus b की वैल्यू क्या है? एक्स प्लस आयोटा वाई। तो आपके पास वैल्यू क्या आ गई? ये किसके इक्वल है? एक्स प्लस आयोटा वाई के। आप इक्वेट करो, रियल पार्ट आपके पास क्या आ गया? Sine u cos hyperbolic v और वाई आपके पास क्या है? Cos u and sine hyperbolic v. ठीक है, ये आपके पास उसका रियल और इमेजनरी पार्ट दो आपने यहाँ फाइंड आउट किया है। मुझे सॉल्यूशन क्या फाइंड आउट, क्या मुझे शो करना है? X square by sine square u. तो मैं इस इक्वेशन से और y square by cos square u दोनों को मुझे सब्ट्रैक्ट करना है। तो मैंने क्या किया यहाँ से एक्स बाय साइन यू की वैल्यू निकाली, किसके इक्वल होगा? Cos hyperbolic v, y by cos u आपके पास क्या फॉर्म करेगा? साइन हाइपरबोलिक वी। स्क्वेयरिंग करेंगे सेपरेटली, फिर क्या करेंगे दोनों इक्वेशन को हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो आपके स्क्वेयरिंग करेंगे, then x square sine square u y square और दोनों को मैंने क्या कर दिया? सब्ट्रैक्ट कर दिया। ठीक है? क्या value I? Cos hyperbolic square v minus sine hyperbolic square v cos square minus sine square equals to one okay आपके पास क्या वैल्यू आ गई? X square sine square u minus y square cos square u equal to ये मुझे शो कर ठीक है? नेक्स्ट आप एक्सरसाइज देखो अपनी। गोर्गेस सीरीज क्या कहती है? If theta lies in the interval minus pi by two plus pi by two then theta equals to tangent theta minus one by three tangent cube theta plus one by five tangent five theta up to infinity. First of all आपके पास cos theta plus iota sine theta एक रियल पार्ट है और एक आपके पास क्या है? Imaginary part. Cos theta plus iota sine theta मैंने क्या किया? गिवन इक्वेशन में से कॉस थीटा को कॉमन लिया। ये कॉस थीटा को कंटेन नहीं करता, it means cos theta आपके पास डिवाइड में रहेगा तो उसकी वैल्यू को साइन बाय कोस आपके पास क्या वैल्यू देगा? टेंजेंट। ठीक है, cos theta plus iota sine theta, मैंने कॉस थीटा को कॉमन लिया तो आपके पास वैल्यू क्या आ जाएगी? कॉस थीटा बाहर one plus iota sine theta by cos theta and sine theta by cos theta is tan. So cos theta one plus iota tangent theta. Cos theta को मैंने क्या किया, लेफ्ट साइड में लेकर गए तो वन बाय कोस आपके पास क्या हो गया, secant one plus iota tangent theta. By Euler's theorem this is an e iota theta, secant theta e iota theta equals to one plus iota tangent theta. Taking log both side, m into n is log m plus log n, log e is one is iota theta, log one plus iota tangent theta. यह थीटा लाई करता है माइनस पाई बाय टू से plus pi by two, sorry minus pi by four से प्लस पाई बाय फोर के बीच में। अब आप देखो तो टेंजेंट की वैल्यू आपके पास अप टू इन्फिनिटी टेंड करती है, ठीक है, बट वो किसके लिए, 90 पर इन्फिनिटी को अप्रोच करता है ना। आप टेबल के अकॉर्डिंग अगर देखो या वैल्यू, वैसे आप अगर वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हो ना तो आपके पास माइनस पाई बाय फोर से प्लस पाई बाय फोर में साइन टेंजेंट की जो वैल्यू होती है वो वन से लेस होती है। आप जैसे उसमें पाई बाय फोर सब्स्टिट्यूट करते हो तो उसकी वैल्यू आपके पास क्या फॉर्म कर जाती है, वन। अदरवाइज उसकी वैल्यू वन से क्या रहेगी, लेस रहती है। तो आयोटा टेंजेंट थीटा आपके पास किससे लेस है, वन से लेस है। Log secant plus iota theta, log one plus iota tangent theta. आप यहाँ पर आइडेंटिटी अप्लाई कीजिए, क्या है log secant theta plus iota, ये क्या है log one plus Iota tangent theta. It means ये आपके पास कुछ ऐसे फॉर्म करता है log वन प्लस एक्स, और log वन प्लस एक्स की जो आइडेंटिटी होती है वो आपके पास ऑल्टरनेटिंग साइन में चलती है, यहाँ फैक्टोरियल की टर्म्स नहीं होती। Then you get x minus x square by two plus x cube by three minus x four by four up to infinity. ये टर्म्स आपके पास रहेंगी। अब आप यहाँ देखो एक्स है, बट दोनों को अगर आप कंपेयर करते हो ना, ये क्या है log वन प्लस एक्स है और ये क्या है log वन प्लस आयोटा, तो यहाँ एक्स क्या हो गया iota tangent theta, one plus iota tangent theta, तो वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे x, x square by two, x cube by three, x four by four up to. अब आप यहाँ देखो ना तो आपके पास दो पार्ट्स हैं, आयोटा का फोर करते हो तो उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन, it means ये टर्म आपके पास इमेजनरी नहीं होकर क्या है रियल पार्ट है। आयोटा स्क्वायर करते हो माइनस वन, नेगेटिव नेगेटिव क्या आ जाएगा पॉजिटिव, रियल पार्ट है, ये भी रियल पार्ट है, ये भी, जो टू के मल्टीपल होंगे वो आपके पास रियल फॉर्म करेंगे, सॉरी ज़रूरी नहीं है, सिक्स जो है वो भी आपके पास इवन है, सॉरी रियल तो सारे ही हैं। आपको चेक करना होगा कि जो आपके पास जैसे टू है, फोर है, सिक्स आपके पास आयोटा फॉर्म करेगा टू इंटू थ्री, ठीक है। तो आपको चेक करना होगा कि रियल और इमेजनरी पार्ट आपके पास क्या वैल्यू यहाँ देते हैं। ये रियल पार्ट है, ये आपके पास इमेजनरी पार्ट है। आयोटा यहाँ से मैंने जैसे यहाँ आयोटा आएगा, एक टर्म ये रही आयोटा की, आयोटा कॉमन लोगे तो ये आपके पास इवन ऑर्डर की टर्म्स हैं और ये आपके पास ओड ऑर्डर की टर्म्स हैं। मुझे वैल्यू यहाँ निकालनी क्या है, थीटा मुझे यहाँ फाइंड आउट करना है ना, देखो थीटा मुझे फाइंड आउट करना है, तो मैं यहाँ अगर आप देखो तो थीटा का कोफिशिएंट क्या है आयोटा, मैं दोनों साइड से किसको इक्वेट करूँगी इमेजनरी पार्ट को। थीटा किसके इक्वल होगा tangent theta minus one by three tangent cube theta plus one by five tangent five theta up to infinity. ये आपके पास ग्रेगरी सीरीज है, ठीक है। इसी के बिहाफ पर आपको क्वेश्चंस को फाइंड आउट करना है। और अगर इसके रियल पार्ट की बात करें then log secant theta equals to one by two tangent square theta minus one by four tangent four theta plus one by six tangent six theta iota six. हाँ जी, ये इवन ही रहेगा, सिक्स माइनस वन इसकी वैल्यू, सॉरी रियल रहेगा, ये आपके पास इमेजनरी पार्ट नहीं होगा, ठीक है। ये आपके पास इसकी आइडेंटिटी आ गई। ये देखो टू शो that कि टेंजेंट इनवर्स एक्स आपके पास क्या होगा, x minus x cube by three plus x five by five up to infinity. Inverse function है तो हम फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करते हैं, एक नई आइडेंटिटी का उसको नाम देते हैं। मैंने इसको थीटा का नाम दिया, theta equals to tangent inverse x, then x equals to tangent theta, ठीक है। आप वैल्यू को सब्स्टिट्यूट कीजिए, ये क्या है आपके पास थीटा, और थीटा क्या होता है tangent theta minus one by three tangent cube theta, value को यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दिया। टेंजेंट थीटा की वैल्यू एक्स है, थीटा की वैल्यू टेंजेंट इनवर्स एक्स है, ये आइडेंटिटी है।
ये देखो, अभी आपने फाइंड आउट किया टेंजेंट इनवर्स एक्स आपके पास ये फॉर्म करता है, ठीक है। वो कहता है मुझे किसकी वैल्यू को फाइंड आउट करना है, पाई की। तो मैंने क्या किया यहाँ पर एक्स को वन सब्सटीट्यूट किया, टेंजेंट इनवर्स वन, वन किस पर फॉर्म करता है, pi by four पर, pi by four one minus one by three up to, ये सीरीज आ गई। क्वेश्चंस देखो इंटरेस्टिंग है इसके questions. Prove that pi by four आपके पास क्या गिवन है, ये सीरीज गिवन है, ठीक है। आपको क्या करना होता है, जो भी सीरीज गिवन होगी आपको उसके अंदर कुछ ऐसी टर्म्स बनानी होंगी कि वो आपको कोई ना कोई आइडेंटिटी प्रेजेंट करे, ठीक है। अब आप अगर इस क्वेश्चन को देखते हो ना तो ये आपको कुछ ऐसे गिवन है, आपको ये शो करना है कि पाई बाय फोर आपके पास ये गिवन है, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इसी सीरीज को लिया, देखो two by three plus one by seven minus one by three two by three cube plus one by seven cube plus one by five two by three five plus one by seven five up to, ठीक है। अब आप यहाँ देखो ना तो आपको एक चीज़ देखो, क्वेश्चन करने से पहले आप जिस जो भी एक्सरसाइज या जो भी आप क्वेश्चन जिस टाइप के भी आप क्वेश्चन करते हो ना, उस फॉर्म में जो भी आइडेंटिटी आपके पास यूज़ होती है वो आपके माइंड में फिक्स होनी चाहिए, ठीक है। आपको ये पता है कि आपने यहाँ अभी एक आइडेंटिटी ये रीड करी है कि टेंजेंट इनवर्स एक्स जो होता है ना उसकी सीरीज़ आपके पास ऐसे फॉर्म करती है, ठीक है। टेंजेंट इनवर्स एक्स की जो भी सीरीज़ आपके पास फॉर्म करती है आपको वो यहाँ सिंपली अप्लाई करनी है, ठीक है जी। अब आप यहाँ देखो ना तो मेरे पास यहाँ दो आइडेंटिटीज़ हैं। फर्स्ट मैंने क्या किया, जो टू के मल्टीपल्स है मैंने उसको सेपरेट किया, two by three minus one by three two by three cube plus one by five into two by three five up to. Second जो सीरीज़ है मैंने उसको सेपरेट किया, one by seven minus one by three One by five into one by seven five up to, ठीक है। और सेपरेट करने का रीज़न भी है, देखो आपके पास जो टेंजेंट इनवर्स एक्स होता है ना, उसकी आइडेंटिटी क्या होती है हमारे पास, x minus x cube by three plus x five by five, ऐसे ये सीरीज आपके पास चलती है। आप यहाँ देखो तो एक्स तो कॉमन होता है ना, बट यहाँ मेरे पास सेपरेट था, three seven three seven three seven ऐसे कुछ फॉर्म कर रहा था, तो मैंने थ्री की सीरीज़ को अलग रखा और सेवन की सीरीज़ को मैंने अलग रखा, ठीक है। दूसरी चीज़ आपके पास यहाँ क्या होती है, जो भी एक्स होता है एक्स एज it is, फिर उसका आप क्यूब करते हो। आप यहाँ देखो तो आप वन बाय सेवन का क्यूब कर रहे हो ना, यहाँ आप देखो तो वन बाय फाइव का क्यूब कर रहे हो, क्योंकि वन की पावर फाइव तो वन ही होगा, ठीक है। क्यूब बाय थ्री होता है तो थ्री है, बाय फाइव होता है तो है, बट फर्क यहाँ सिर्फ कितना है कि x की वैल्यू आपके पास वन बाय सेवन है, ठीक है। आप इसको ऐसे नहीं समझें कि भाई ये वन बाय एक्स है, नहीं, वन एक्स की वैल्यू ही आपके पास क्या है, वन बाय सेवन है। आप यहाँ सब्सिट्यूट कीजिए तो x की value one by seven, x cube है तो one by seven cube by three, one by x five है तो one by seven five by five, ठीक है। यहाँ आप देखो तो वन बाय थ्री टू को मैंने क्या करा, यहाँ कॉमन ले लिया, one by three minus one by three, one by three cube plus one by five into one by three की पावर फाइव। अब आप यहाँ देखो तो आपके पास एक्स की वैल्यू क्या हो गई, वन बाय थ्री हो गई, हो गई ना। X, x cube, x five by three आता है तो थ्री, बाय फाइव है तो बाय फाइव। बस फर्क इसने ये क्या है कि ये सीरीज जो आप ऐसे लिखते हो, इस फाइव को ये यहाँ ले आए मल्टीप्लाई में, इतना सा ये फर्क है। अब आप देखो तो ये सीरीज किसकी है, two as it is, tangent inverse one by three. ये सीरीज किसकी है, one by seven. Okay, two tangent inverse x है, आइडेंटिटी अप्लाई कर देंगे पहले, two x one minus x square. अब हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी, tangent inverse two by three eight by nine, so tangent inverse three by four plus tangent inverse one by seven. Tangent inverse x plus tangent inverse y, it forms as tangent inverse x plus y over one minus x into one by into y, ठीक है। तो ये आपके पास वैल्यू क्या आ गई, So tangent inverse 25 over 25 is tangent inverse 1 और टेंजेंट इनवर्स 1 पर वैल्यू क्या होती है? पाई बाय फोर ये आपको शो करना ठीक है? सिंपली आपको यही कंडीशन यहाँ अप्लाई करनी है। सेकेंड एग्जांपल आप ट्राई करना और उसके बाद मुझे बताना। जैसे ये देखो इसके एक्सरसाइज का फ़र्स्ट क्वेश्चन आपको शो करना है कि पाई बाय फोर जो पाई बाय एट क्या वैल्यू देता है? One by one into three plus one by five into seven plus one by nine into eleven up to. ठीक है। अब आपके पास एक ही चीज़ माइंड में होनी चाहिए कि टेंजेंट इनवर्स एक्स की वैल्यू क्या होती है? X minus x cube by three plus x five by five up to. आप यहाँ देखो तो एक्स की वैल्यू आपके पास फिक्स नहीं है। तो मैंने क्या किया, इसको फिक्स करने के लिए गिवन सीरीज को मैंने टू से मल्टीप्लाई किया और टू से ही उसको क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। ठीक है जी। वन बाय टू को मैंने एज it is रखा, ये टू है, इस टू को आपको डिनोमिनेटर में जो टर्म होगी ना उसी फॉर्म में प्रेजेंट करना है। सो, मैंने क्या लिखा, थ्री माइनस वन, डिनोमिनेटर में फाइव सेवन है, five minus seven by five into seven, ये सेवन माइनस फाइव नेगेटिव हो जाएगा अदरवाइज ये वैल्यू। ठीक है, ये देखो plus eleven minus nine over nine into eleven up to. ठीक है, अब आप क्या करो, इसको सेपरेट करो तो आपके पास क्या वैल्यूज आएंगी, three by three is one minus one by three, seven by five into seven, seven से सेवन कैंसिल हो जाएगा, वन बाय फाइव, फाइव से फाइव यहाँ कैंसिल, मतलब आपको क्या करना है, इनको सेपरेट करना है कुछ ऐसे, seven minus five over five into seven है, then seven by five into seven minus five by five into seven, one by five one by seven. Same ऐसे यहाँ, यहाँ आपको क्या मिलेगा, one by nine minus one by eleven up to. और एक सिंपल सी चीज़ अगर मैं आपको बताऊँ ना तो वो ये है, आप अगर यहाँ देखो ना तो ये आपके पास एन है, ये क्या है, एन प्लस टू।
ये क्या है? एन ये क्या है? एन प्लस टू ये है एन ये है एन प्लस टू अगर आप इस टर्म को देखो ना तो ये आपके पास कुछ ऐसे फॉर्म करता है। जहाँ दो टर्म्स आपके पास मल्टीपल में हो या फिर आप ये कहिए कि डिनोमिनेटर की डिग्री अगर आपके पास नोमिनेटर से ज़्यादा है, आप वहाँ क्या अप्लाई करते हो? पार्शियल फ्रैक्शन इसको जर्नल टर्म में आप रिड्यूस करिए, आप इसकी जर्नल टर्म बनाइए और उसके बाद आप पार्शियल फ्रैक्शन करोगे ना तो भी आपके पास यही सीरीज आएगी। ठीक है? पर एनथ टर्म बनाने में आपको थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होगी, क्योंकि आप अभी सीक्वेंस एंड सीरीज के स्टेप में नहीं गए हो तो आप सिंपली एनथ टर्म अगर आपसे बन सकते हैं, आप उसको बनाइए और उसका पार्शियल फ्रैक्शन करके आप ये टर्म निकाल दीजिए। अदरवाइज मैंने यहाँ क्या किया, टू से मल्टीप्लाई, टू से डिवाइड किया और इस टू को मैंने किस फॉर्म में लिखा, थ्री माइनस वन, मतलब डिनोमिनेटर में जो टर्म होगी उसके फॉर्म में मैंने इस टर्म को राइट किया। ठीक है, अब आप क्या करो, सीरीज को सेपरेट कर लो। आप यहाँ देखो तो one, one by five, one by seven, one by nine, one by eleven, कुछ ऐसे आपके पास ये फॉर्म करता है। देखो तो ये है x, फिर क्या आता है x cube by three, x five by five plus आता है इसके लिए तो x five by five, x seven by seven, x nine by nine, x eleven by eleven, और आप यहाँ देखो ना तो एक्स की वैल्यू आपके पास क्या है, वन। ठीक है, तो ये सीरीज़ आपके पास क्या फॉर्म करती है, one by two as it is, tangent inverse one. ठीक है, अब देख लो, चाहे सब्सिट्यूट करो, वन है ये मतलब x minus x cube, one का क्यूब वन होता है बाय थ्री, वन फाइव यानी कि एक्स की power five by five, x seven by seven, x nine by nine, x eleven by eleven. Tangent inverse one की वैल्यू आपके पास क्या होती है, pi by four equals to pi by eight. ये सॉल्यूशन है। तो जो भी टर्म आपके पास होगी ना, आपको मतलब जो भी क्वेश्चन में आपको गिवन आउट है, आप उसको उस हिसाब से रिड्यूस कीजिए, उस हिसाब से उसके एक्सपेंशन आप बनाइए, तो सॉल्यूशन फाइंड आउट। अब आप यहाँ देखो ना, one, one by under root three, फिर वन बाय थ्री, ये क्या है आपके पास क्यूब और वन बाय थ्री। आप सिंपली अगर एक चीज़ यहाँ नोटिस करो ना तो आपके पास ये सीरीज कुछ ऐसे फॉर्म करती है, ये देखो वन, फिर मैंने रखा माइनस वन बाय थ्री को, फिर मैंने रखा प्लस वन बाय फाइव को, अप टू इन टर्म्स को मैंने एज it is रखा। अब आती है one by under root three की बारी, तो मैंने नेगेटिव साइन को बाहर रखा, one by under root three, negative negative positive, but मैंने माइनस बाहर कॉमन लिया तो ये टर्म नेगेटिव हो जाएगी, one by three into one by under root three की पावर three. ये term positive one by five, one by under root three की पावर फाइव अप टू। अब आप देखो ना, तो यहाँ x की वैल्यू है वन, यहाँ x की वैल्यू आपके पास क्या है one by under root three, x, x cube by three, x five by five. आपको मतलब इक्वेशन में से सर्च करना हो, देखना होगा कि कौन सी टर्म आपके पास क्या एक्सपेंशन बनाती है, उसके अकॉर्डिंग आपको सॉल्यूशन फाइंड आउट करना, ठीक है। ट्राई करना, फिर जो भी डाउट हो वो मुझसे पूछना।